हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? गाइस मैं हूं साक्षी और आप देख रहे हैं अब्रॉड जॉब्स। गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं New Zealand के जॉब्स के बारे में। गाइज आज मैं आपको New Zealand की एक ऐसी वेबसाइट बताने वाली हूं जिस वेबसाइट के थ्रू आप आराम से New Zealand की किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आराम से New Zealand जाकर के काम करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो गाइज अगर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानना है तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। गाइस जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल New Zealand बहुत ही ज़्यादा डिमांड में है और बहुत सारे लोग New Zealand की जॉब्स के लिए अप्लाई करते हैं और वहां जा कर के काम कर रहे हैं। तो गाइस इसीलिए आज मैं आपके लिए New Zealand की ये वीडियो लेकर के आई हूँ जहां पर आपको बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल मिलेंगी। जैसे डेयरी फार्म वर्कर की जॉब हो गई, फार्म वर्कर की जॉब हो गई, फार्म असिस्टेंट की जॉब हो गई, हॉर्टिकल्चर की जॉब हो गई, मतलब आपको बहुत सारी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिलेंगी, ड्राइवर से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिलेंगी, आपको वहाँ पर क्लीनर से, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिलेंगी, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जॉब देखने के लिए मिलेंगी। और आप जिस भी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप आराम से इस वेबसाइट से उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर रिक्वायरमेंट की बात कर ली जाए तो गाइस बहुत ही बेसिक सी रिक्वायरमेंट मांगी जा रही है। अगर आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन है तो भी आप आराम से यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी बेसिक कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। अगर आपके पास इन फील्ड्स में एक्सपीरियंस है तो गाइस बहुत ही अच्छा है, आपको बहुत ही अच्छी सैलरी प्रोवाइड की जाएगी, आपका जॉब में सेलेक्ट होने का चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आपके पास इन फील्ड्स में एक्सपीरियंस नहीं है, आप एज अ फ्रेशर जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप आराम से यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस चलिए देर ना करते हुए मैं आपको वेबसाइट पर लेकर के जाती हूँ और वहीं से पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ कि कैसे आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस चलिए चलते हैं।
गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग गूगल पर हैं। गूगल पर मैंने सर्च किया है Seek dot co dot N Z. यहाँ पे देख सकते हैं jobs on Seek New Zealand's number one employment website. Guys यहाँ पर मैंने क्लिक किया है जॉब्स पर, तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे कीवर्ड डालने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ से आप क्लासिफिकेशन कर सकते हैं कैटेगरीज को, फिर यहाँ पर आप सीख करके ढूंढ सकते हैं। तो गाइस नीचे देख सकते हैं आप क्वालिटी एनालिस्ट की जॉब देखने के लिए मिल रही है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो आप फिनांस मैनेजर है, एडमिन ऑफिसर है, वर्क फोर्स कोऑर्डिनेटर की जॉब है गाइज यहाँ पर। और नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा वेयर हाउस पिकर पैकर है, यहाँ पर पिकर पैकर है, रिसेप्शनिस्ट एडमिनिस्ट्रेटर की जॉब है, मतलब कि सारी कैटेगरी से जॉब्स अवेलेबल मिल रही हैं। अब मैंने रिसेप्शनिस्ट एंड एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक किया है। क्लिक करने पर आप देख सकते हैं फुल टाइम है और ये तीन घंटा पहले ही पोस्ट हुआ है गाइज। ये जॉब्स मतलब कि ये अवेलेबल है। यहाँ पर आप जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हैं, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देख सकते हैं।
नीचे ये सारा कुछ पढ़ते हुए रिक्वायरमेंट्स को चेक करते हुए यहाँ पर क्विक अप्लाई पर आपको क्लिक करना है। क्विक अप्लाई पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन करने के लिए बोला जाएगा। तो गाइस पहले आपको Seek के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। आप आप यहाँ पे यहाँ पर ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डाल करके ये अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आराम से यहाँ से किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको दूसरी जॉब के बारे में सर्च करके दिखाती हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर अभी क्लीनर लिखा है। क्लीनर की जॉब के लिए गाइस देख सकते हैं कि कितनी सारी पोजीशंस अवेलेबल है और वो भी डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ में अवेलेबल है। आप आराम से उन सारी कंपनीज़ में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको बस कुछ नहीं करना है गाइस। जैसे कि यहाँ पर मैं क्लीनर पर क्लिक करके दिखाती हूँ, आपको क्लीनर पर क्लिक करना है, रिक्वायरमेंट चेक कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है experience is preferred but not essential, मतलब अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो ठीक है, लेकिन अगर नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है गाइस। यहीं से देख सक देखा आपने कितनी सारी क्लीनर की जॉब थी। अब मैं आपको वेटर की जॉब के लिए अप्लाई करके दिखाती हूँ। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर वेटर की जॉब है, जैसे बरिस्टा हो गया, जनरल मैनेजर की जॉब हो गई, सर्विस हैंड की जॉब है। आपको मतलब हॉस्पिटैलिटी सेक्टर से रिलेटेड बहुत सारी जॉब्स यहाँ पर शो हो रही हैं गाइस। फ्रंट आओ मतलब यहाँ पर है, फिर देख सकते हैं वेटर की जॉब है, वेटर एंड वेट्रेस की जॉब है। आपको कितनी सारी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज की जॉब देखने के लिए मिल रही हैं। सेक्टर एक ही है लेकिन सेक्टर के अंदर में कितनी सारी अलग अलग जॉब्स अवेलेबल हैं गाइस। अब मैं आपको कंस्ट्रक्शन की जॉब के लिए सर्च करके दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने कंस्ट्रक्शन लिखा है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करके देखते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर की जॉब है, प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर की जॉब है, कंस्ट्रक्शन वर्कर की जॉब है, कंस्ट्रक्शन वर्कर की जॉब है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको कंस्ट्रक्शन मैनेजर की जॉब है, सिविल कंस्ट्रक्शन की जॉब है, लीगल क्लोजल की जॉब है। मतलब आपको इतनी सारी जॉब्स अवेलेबल मिल रही हैं। आपको कुछ नहीं करना है गाइस। बस मैं आपको फिर से बताऊंगी कि अगर आपको New Zealand में जा कर के काम करना है तो आप यहाँ पर आइए, यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करिए और अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग जॉब के लिए सर्च करते हुए उन जॉब्स के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए।
तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, आपको इस वेबसाइट पर जाना है। ये New Zealand का बहुत ही फेमस वेबसाइट है गाइस। आप आराम से यहाँ पर जॉब के लिए सर्च कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट चेक कर सकते हैं और आराम से यहीं से डायरेक्टली जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको New Zealand जाकर के सीरियसली काम करना है तो जल्दी से New Zealand फॉर्मेट का सीवी और cover letter बना के तैयार कर लीजिए। अगर आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करिए। हमारी टीम आपको एक प्रोफेशनल New Zealand फॉर्मेट का सीवी और cover letter बना के प्रोवाइड करेगी। गाइज अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.